सरी शिवाय नमस्तु प्याम हेलो एवरीवर्ड आज में इंस्टेंट बढने वाली मिठाई की रेस्पी लाये हूए जिसे एक कोई बिग्णर भी आसानीसे बना सकता है उइससे बनाने के लिए ना हमें गेस की जरुएत ना चासनी ना मावा रा कंडेश मिल्क इतनी आसानीस यहां न्यारी दूख थो आइए बनाई से असानी बनाई एक प्लाइड एक पूरमास मैं रर्य जाता है। जिसमेरे चैनल का लाइकrophyंज हुआ चीनी आपको मेरी डीड मेरे चेनल में डाल चीनी दीछा जो भी थोड़ा बहुत बचेगा वो निकल जाएगा क्योंकि हम बिना गेस जलाए रैस्पी बिठाई बना रहे हैं तो इसे चान लीजिए और इसके एक्स्ट्रा है इसके निकाल दिए अब मैंने एक कप पनीर का यूज किया है यह होममेट पनीर है इसका सारा पानी जाए अब इसे मेरे हाल्प की है से हथेली की है इसे अच्छे से मसी है एकदम सा स्मूथ सा बना लेना इस टाइप से बन जाना चाहिए बास इसे जो हमने चीनी को चान के रगाता उसे केंदर इसे डाल दीजिए उसके बाद हम पाउडर लेंगे हमेने एक कप मिल्क पॉड करना है अगर हो सके तो पतंचली का यूज़ करें जादा बेस्ट है कि हॉल मिल्क पतंचली का जो आता हो बहुत ही अच्छा होता है मिठाई बनाने के लिए बस अब सारे मिश्टन को हमें अच्छे से मिक्स करना है इसमें ना दूट कियो कुछ भी डालने की जुरत नहीं क क्योंकि जो पनीर में जो हलका से गीला पन होता है उसके हमाइस की अच्छे से बैडने की हो जाती है आप इसे अच्छे से बना सकते है यह देखिए इसको मसते मसते देखिए इस तरह से हो चाएगा हमने और कोई चीज में एडने करें ना मलाई एड करा ना दूद एड़ क अब इसे silver foil में अच्छे से लपेट के 10 मिट के लिए फ्रीज में रख दीजिए या तो आप नॉर्मल टेंपरेचर पर भी रख सकते हैं बहुत जल्दी सेट हो जाती है यह मिठाई बहुत ही असाने से मिठाई बन जाती है इसी तरह से मैंने से round on थोड़ा सा और कर लिजे त 10 मिट के लिए रख दीजिए आप दस मिट के 4-5 मिट में बहुत अच्छे से सैट हो जाती है अगर आपके पास टाइम हो ताप 10 मिट के रख दीजिए नहीं तो यह दो 4 मिट में भी आप हैसे कट करके डा सकते हैं दस में हो चुके है अब हम इसको बैंडिंग जो है इसकी झुलते हैं सिल्वर फाइल ने लगा है कितनी अच्छी स्मूथ से चिकनि से बनी है हमारा रोल कितना प्यारा लग़्या यह जितना घैक देखने में लग रहा है उससे ज्यादा कहने अच्छा लगता liar आप फर्स टाइम बनाओगे तो इसे बार बर बनाओगे अब इसमें मैंने सिल्वर वर्क लगा दिया है आपके पास तो लगाएं तो कोई जरुवत नहीं है इसे लुग बहुत अच्छा था इसलिए सिल्वर वर्क लगाया जाता है अब इसे हम कट कर लेते देखिए कितने स अच्छी लग रही है हमारी मिठाई अब इसे पिस्ता से अच्छे से डेकोरेट कर दीजिए आप किसी भी ड्राइफुट से इसे अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं यह देखिए पिस्ते में तो इसका रूप बहुत ही अच्छा लग रहा है इसलिए मैंने से पिस्ते से तो अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा अगर थोड़ी से भी अच्छी लगी फिर मिलते हूं एक नगी रेसिपी के साथ जब तक के लिए अपना ख्याल रखी अपने फैमली का ख् हुआ है